नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल Dhaker Cricket में। आईपीएल 2022 का एक और बेहद ही रोमांचक मुकाबला दिल्ली कैपिटल और Kolkata Knight Riders के बीच खेला जाना है, यानी कि Risabh Pant और Shreyas Iyer एक दूसरे के आमने सामने होने जा रहे हैं। तो दोस्तों, यह मुकाबला काफ़ी रोमांचक होने वाला है, लेकिन इस मुकाबले के लिए Shreyas Iyer और Risabh Pant ने अपनी टीम में बड़े बदलाव किए हैं। तो इन बदलावों के बाद अब कौन सी टीम है मजबूत, ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही मैच प्रेडिक्शन हम आपको बताने वाले हैं और तमाम जानकारी इस मुकाबले से जुड़ी हुई आपको देंगे। तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए बने रहें इस वीडियो के पूरे आखिर तक। और साथ ही अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और साथ ही साथ इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें। तो दोस्तों, दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाना है, लेकिन आईपीएल 2022 में दोनों टीमें एक बार पहले भी आमने सामने हो चुकी है, जहां पर दिल्ली कैपिटल ने बड़ा स्कोर खड़ा किया था और मुकाबले में शानदार जीत दर्ज की थी। यानी कि जब पिछली बार दोनों आमने सामने हुए तो Risabh Pant भारी पड़े थे Shreyas Iyer पर, लेकिन Shreyas Iyer अब एक बार फिर पूरी तैयारी के साथ मैदान पर उतर रहे हैं। वैसे देखा जाए तो दोनों टीमों के लिए यह मुकाबला जीतना काफ़ी जरूरी है, क्योंकि प्लेऑफ में बने रहने के लिए इनके लिए हर एक जीत जरूरी है, क्योंकि यहाँ से एक मुकाबला हारते ही इन्हें प्लेऑफ की रेस से बाहर भी कर सकता है। वैसे देखा जाए अब तक दोनों टीमों के परफॉर्मेंस की तो Kolkata Knight Riders की बल्लेबाजी अभी भी उतनी अच्छी नहीं है, जिसके चलते इन्हें लगातार हार का सामना करना पड़ा है। टीम की तरफ से Venkatesh Iyer, Sunil Narine, Shreyas Iyer, Nitish Rana, Sam Billings बिल्कुल भी फॉर्म में नजर नहीं आए हैं। वहीं पर Andre Russell ने भी ज़्यादा कुछ खास अब तक किया नहीं है। हालांकि कुछ मुकाबलों में अच्छी पारियां जरूर खेली, लेकिन बाकी बल्लेबाजों का साथ ना मिलने के कारण इस टीम के लिए मुश्किलें खड़ी हुई है अब तक। यानी कि इस मुकाबले में भी एक बार फिर इनकी बल्लेबाजी चिंता का विषय हो सकती है, क्योंकि बड़े प्लेयर अभी भी इस टीम के अच्छी फॉर्म में नज़र नहीं आए हैं। तो वहीं पर दूसरी तरफ हम बात करें दिल्ली कैपिटल की, तो इस टीम की फॉर्म काफ़ी शानदार है। बल्लेबाजी में Prithvi Shaw, David Warner काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस कर रहे, तो वहीं पर Risabh Pant ने भी बेहतरीन परफॉर्मेंस करके दिखाया है। इसके अलावा ऑलराउंडर में Lalit Yadav, Axar Patel और Shardul Thakur ने सभी को प्रभावित किया है। तो गेंदबाजी में Kuldeep Yadav, Khaleel Ahmed और Mustafizur Rahman ने भी कमाल करके दिखाया है। ऐसे में यहाँ पर इस मुकाबले में थोड़ा सा पलड़ा तो भारी नजर आ रहा है दिल्ली कैपिटल का, क्योंकि इनकी फॉर्म काफ़ी शानदार है। लेकिन दोस्तों, अभी तक दोनों टीमों की तरफ से बिग हिटर की हम बात करें इस मुकाबले के लिए, तो जहाँ एक तरफ Rovman Powell मौजूद है तो दूसरी तरफ मौजूद है Andre Russell, यानी कि दोनों खिलाड़ी कमाल कर सकते हैं इस मुकाबले में भी। वहीं पर दोस्तों, अब हम जानते हैं दोनों टीमों की प्लेइंग 11 के बारे में कि आखिरकार कौन से ग्यारह खिलाड़ियों के साथ दोनों टीमें उतर रही है इस मुकाबले में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं Kolkata Knight Riders की। तो Kolkata Knight Riders का अब तक परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा है ओपनिंग जोड़ी का, लेकिन एक बार फिर हमें Sam Billings और Sunil Narine पारी की शुरुआत करते हुए दिखेंगे। दोनों खिलाड़ी यहां पर शानदार व विस्फोटक पारी की शुरुआत कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नंबर तीन पर हमें खेलते हुए नजर आएंगे कप्तान Shreyas Iyer, तो वहीं पर नंबर चार पर हमें दिखने वाले हैं Nitish Rana. Shreyas Iyer और Nitish Rana का परफॉर्मेंस अब तक उतना अच्छा नहीं रहा है।
तो वहीं पर दोस्तों नंबर पाँच की हम बात करें तो यहाँ पर हमें Rinku Singh खेलते हुए नजर आएंगे। तो नंबर छः पर आंद्रे रसल उतरने वाले हैं, जबकि नंबर सात पर हमें Venkatesh Iyer दिखेंगे। तो नंबर आठ पर टिम साउथी उतरने वाले हैं। वहीं पर दोस्तों नंबर नौ की हम बात करें तो इस टीम की तरफ से उमेश यादव उतरेंगे। तो नंबर दस पर Shivam Mavi और नंबर ग्यारह पर Varun Chakravarthy हमें खेलते हुए नजर आएंगे। वैसे देखा जाए तो गेंदबाजी भी अच्छी खासी है, लेकिन बल्लेबाजी इस टीम की आउट ऑफ फॉर्म लगी है इस साल, तो इन्हें फॉर्म में लौटना होगा अगर इस मुकाबले में पकड़ बनानी है तो। खास करके Shreyas Iyer, Nitish Rana को जिम्मेदारी लेनी होगी क्योंकि दोनों काफ़ी अनुभवी बल्लेबाज हैं। तो वहीं पर Sunil Narine और Sam Billings को अच्छी शुरुआत टीम को देनी होगी। वहीं पर दोस्तों अब हम बात करते हैं दिल्ली कैपिटल की टीम की। तो दिल्ली कैपिटल की तरफ से ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे Prithvi Shaw, तो उनके साथ होंगे David Warner. दोनों यहाँ पर काफ़ी शानदार बल्लेबाजी कर सकते हैं और फिलहाल काफ़ी शानदार फॉर्म में भी हैं। ऐसे में यहाँ पर इस बार टीम से टीम की तरफ से इन्हें इनसे बड़ी पारी की उम्मीद रहेगी। तो वहीं पर इसके बाद नंबर तीन पर Sarfaraz Khan उतरेंगे, जिनको ऊपर बल्लेबाजी का मौका दिया जा रहा है। तो नंबर चार पर कप्तान Risabh Pant हमें खेलते हुए नजर आएंगे। Risabh Pant से भी शानदार पारी की उम्मीद होगी। तो वहीं पर दोस्तों नंबर पाँच पर Rovman Powell उतरेंगे, जिनका पावर हमने पिछले मुकाबले में देखा था। उम्मीद है यहाँ पर वो और भी बढ़िया पारी खेलेंगे। तो वहीं पर इसके बाद नंबर छः पर Lalit Yadav उतरेंगे। तो नंबर सात पर Axar Patel उतरने वाले हैं। नंबर आठ पर Shardul Thakur उतरेंगे। तो नंबर नौ पर Kuldeep Yadav खेलते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं पर नंबर दस पर Mustafizur Rahman उतरेंगे। तो नंबर ग्यारह पर Khaleel Ahmed उतरने वाले हैं। यानी कि देखा जाए तो इस टीम की प्लेइंग 11 काफ़ी मजबूत लग रही है Kolkata Knight Riders से, यानी कि इनफॉर्म बल्लेबाजों की संख्या है। तो वहीं पर ऑलराउंडर ने कमाल किया है अब तक इस टीम के लिए। वहीं पर दोस्तों अब हम बात करते हैं इस मुकाबले की। तो मुंबई के वानखेड़े में यह मुकाबला खेला जाएगा, लेकिन इस मुकाबले में कौन सी टीम का पलड़ा भारी रहेगा इसकी हम बात करें तो दोस्तों पिछले मुकाबले में भी Kolkata Knight Riders को एक तरफा हराया था दिल्ली कैपिटल ने, और इस मुकाबले में भी एक बार फिर Risabh Pant का ही पलड़ा भारी रहेगा Shreyas Iyer के ऊपर, क्योंकि बल्लेबाज काफ़ी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं दिल्ली के, तो वहीं पर स्ट्रगल करते हुए दिखे हैं अब तक Kolkata Knight Riders के बल्लेबाज। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।